तो उंसी क्यों है? यूंकि उंसी केज है? पैसी उंसी केज? जिसमें सदा मन बुद्धी में, वो सुप्रीम सोल समाई रहती है. इसलिए जब चोती में ब्राह्मन गांच बांधते हैं, तो क्या बन जाता है? बोल बोल तो बाबा बन जाता है. तो जैसा इस्थान है, उंसी चोती है, बैते ही इस्थान के साथ इस्थी भी उंसी है, जैसा उंस्चा नाम, जैसा उंस्चा ज्यान और ऐसा ही उंस्चा कम, जैसे बाब के लिए गायन है उंस्चे से उंस्चा भगवान, भगवान कैसा? उंस्चे से उंस्चा, किससे कमपरीजन किया? किससे कमपरीजन किया क्या? नहीं? कमपरीजन उंस्चे के उंस्चा माना कोई है ना जैसे उंस्चा है? तो उंस्चे के उंस्चा भगवान, भगवान तो बहुत हो गए बहुत्यों ने बहुत्यों को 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 उते उती ब्राह्मन कोई होता नहीं है। इते उती शिती का यादगार, आज दिन सत भी जो कोई सेश करता भी ये वस्वकारी करते हैं, तो नामधारी ब्राह्मनों से इकर आते हैं। समस्य है कि ये उते हैं। इस समय कि शिती करम का यादगार, अब भी कैतन ने सक्षी ब्राह्मनों की रूप में देख और सुन रहे। समय कि शिती करम का यादगार, तंगम यूग, तो तंगम यूगी नहीं सामानी रूप से, लेकिन पुरुषोत्सम संगम यूग, पुरुषोत्सम संगम यूग। से, मनुष्य आत्माओं में सेस्ट कार्ट जिन्होंने बजाया है, उन्हों पुरुषोत्सम की प्रचक्च होने का यूग है, तो जरूर करम भी उंच होंगी। तो सेस्ट कर्म का यादगार, अभी भी देखते हैं और सुनते हैं, क्या बताया यादगार, क्यों कोई भी सेस्ट कारी करेंगें, तो कि सेस्ट कराएंगे। ब्राह्मन उसी कराई। उस्वंगन उगुनों कॉंसर्ष ने सचारी किया। ब्राह्मन बच्चोन। बापको प्रिटक्ष करने साचारी किया। उस्टे साधिक हुआ। सुर्बल सारीच नहीं दी गई है ओरिजिनल। लेकिन ये कॉंसर्वर्स की मुर्ली होगी। अभ्यत्वाने। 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 सच्च्यता वर्स कहने आया गया। 76। इस समय कि सेख्ष करम का यादगार अभी ब्राह्मनों में देखते हो और सुनते हो। बाप की प्तक्षका ये हुआ स्रेष करम। जो करम दुनिया में और कोई और कोई आत्मा हमें कर सकती। तो ब्राह्मनों ने ये करम किया है। चोटी के बाह्मनों ने। बाह्मन चोटी। तो कौन हुए। बाह्मन चोटी कौन हुए। बच्यों में भी फिर कौन। अरे ब्रह्मा के चार पुत्र गाये हुए हैं पहले पहले। शनत्य कनातन सवंदन सनत्कुमार। विदेशियों द्वारा ही बाप को प्रिशक्ष हो के बोला। विदेशि बाप को प्रिशक्ष करें। तो जरूर वो जो मुख्य चार धर्म हैं। देवता, इसलामी, बाद्धी और किसियन। इन चारो ही धर्मों के जो मुख्य बीज हैं। पूचते हुँचे। शेचते शेचते अपने धर्म में पालत बजाने वाले। बॉर युथ परमात्मानत्य बाप को प्रिशक्ष करते हुच शेश। ऐते नहीं को नज करते लिए बादिती दुनिया भी दोन से.. वो बाप को प्रिशक्ष करते हुच। और 76 में प्रिशक्षा रस्मानाई लिया गया इसा.. नहीं। बाक के बत्याई बाक को प्रिटक्ट करने वाले नहीं हैं। तो अब स्रेश अर्फात हायस आत्माओं का स्रेश प्रभाव। कलप पहले वाला भी अब सक दी जायें। अपने अपने धर्म के वो चारोगी जा हायस हुए न। शिखर के हुए न। तो चोटी के ब्रामन हो गए। एक तरफ यादगार देख रहे हो। शेश शिकर्म की महमा का गाइन सुन रहे हो। और दूसरी तरफ शेश शेश पालत बजाए रहे। तो यादगार और पैक्टिकल दोनों साथ साथ देख रहे ह। यादगार द्वारा भी सिद्ध होता है कि कितने ऊच थे। अब भी ऊच हैं और फिर होंगे। अब भी ऊच हैं और फिर होंगे इसका मतलब जीश में गेरे लिए। विदेशियों के द्वारा बाप प्रचसित होता है। क्योंकि विदेशी पहले जान देते हैं। विदेशियों का दिन क्या बज़े से शुरू होता है। रात्त्री पे बारह बज़े से। और भारत में जब सूजय निकल आता है, विदेशियों का सवेरा जन्दी हो जाता है। वह पहले जाग जाते हैं। लेकिन जाग तो जाते हैं। लेकिन जगा कर और फिर फिर तो जाते हैं। तो इतलिए बोला। इतलिए होता है कि पहले भी कितने उच थे। अब भी उच हैं। और फिर होगे। इसका मतलब अप्टें डाउंस में आते हैं। हमें उन राहों पर चलना है। जहां गिरना और समलना। कुपिंटी यग है। हर यूग में चरती गला। और उतर भी गला नुदिवी। जैसे ब्रामन उचे हो। बैसे ब्रामनों का समय भी सब यूगों में से सर्व सेस्टी यूग। अर्थाप समय है। यह सब सेस्टी ब्रामनों की च्यों बनी। क्योंकि ब्रामन ही उचे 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 बाप के सेस्ट करता जिने ता यूगी बनने का सेस्ट भागी प्राप्स करते ह। कि करता जिने। शुच्च बापि किसंख करता दुनिय तहीं होगी बनने का, कि सिस्कारी करते हैं। तो कुछ से बाप हुए? अब्राहिम पुर्भश्रायसी यदी तो धरन किता हैं ना? लेकिन इन बापों का भी जो बाप है उस बाप की प्रशक्यता में सायोगी बनने कर्देशिकर, सेथ भागे इतना अपना सेथ पार्च, सेथ समय, सेथ जाइन, सेथ कर्देश और सेथ सेथ सेथ, और सेथ इस्टान, क्या का प्रशक्यता का इस्थान की कौनका शेथ क्याहि? वो कौनका?Mountables प्रशक्यता का इस्थान Mountables नहीं बताहत है, एक तरफ हहाकार और दूतरी तरफ जैड़कार होगी जब प्रसक्षता होगी तो, जो आज में हुआ, तो सब आंचन होता है। यगी के आज में भी ऐते हुआ था। इस खापना के साथ यगी कुंडर के विनास ज्याला भी प्रदिलत हुए। तो, इतना सेस्थ भार के सारे कंट के अंदर फिरप्राप्त नहीं करते हुए। जाटा है। कि कोई भी धर्म के इस खापना में धंके खाने परते ह। और शुरूवानों को जाटा धंके खाने परते हैं या बाद वालों को। पहले पहले जुपदम बरहते हैं, वो बहुत ओड़े होते हैं. यदि के इस थापना के कारी में शुरू आते हैं, जुनोंने चावल जबती भी दिया, उनों का बहुत उचा भागी बन जाता है. व्योंकि बहुत पड़े समय पर वो कारी करते हैं. ऐसे से नकर और कोई ऐसा ताई करने की हिम्मत नहीं करता कमाज के साथ मुकाबला दर्मत. तो सारी कल्स हैं, फिर ऐसा भागी प्राप को नहीं करते हैं. एसे हाइस और साथ साथ होलियस. होलियस का यादगार अब तक भी सुनते हो. क्या सुनते हो? मस्तिम बारु में होलियस कि इनको कहा जाता है. चार संकराचारी हैं? उनको क्या देते हैं? तो क्यों कहते हैं? किसकी यादगार हैं? मुस्तंकराचारी कोई होलियस नहीं है. उनको बरगात फोरने वाले क्तायर हैं? वास्तन में ये यादगार किनका बनता है? वो बात के उचते उचते उचतायत बजाने वाले स्वेश्चते स्वेश्चत बच्ते हैं. ब्राह्मनों के बजाएं आपके देवता रूप का गाइन करते हैं. ब्राह्मनों का लेकिन ब्राह्मनों का गाइन नहीं है. क्योंकि आपके दाउन में आते रहते हैं, उन्हें की संपन रूप का गाइन है, तो ब्राह्मनों का संपन रूप क्या हुआ? देवता रूप. वो लिए इसका कौन सा गाइन है? कमलनयन, रस्त कमल, मुख कमल के रूप में अब तर भी गाइन करते रहते हैं. तो अब प्रैक्टिकल में चेक करूँ, के हर सर्मिंदी ये कमल समा न्यारी बनी है, लगाओ कि ये लुपूची तो नहीं होती है, यसे कमल संबंध और संपर्क में रहते हुए न्यारा होता है. ऐसे कर्मिंद्रिया, कर्म के, कर्म संबंध के संपर्क में आते हुए न्यारी हैं, अठत देह और देह के संबंध की, देह की इस पुरानी दुनिया के आतन संसे परे हैं, कोई भी कर्मिंद्रिय का रस्त, देखने का, सुनने का, बोलने का, अपने वकिरू तो नहीं बनाता है। कोई एक संबंध की बात नहीं कही है। लेकिन सबी संबंध्रियों की बात है। क्या वो स्टेश किंद्रिया हो। और क्या वो ब्रस्तिंद्रिया हो। जशी भूत बनाता है। अर्था थो लिए इससे भूत बन जाने। किसे बात कर रहे है। अग्यत्व बाप दादा बात किसमे कर रहे है। चोटी को दामनों को, जोना ने बापको प्रतक्त करने का स्टेश्य तेश्य करतक्त करना है। यह पास की वाड़ी है और साथ जोनों ने शेट सेट सेट करका भी किया उसे बात कर रहे हैं तो अगर बखी हूंत होते हैं तो हो लिए शेट से क्या बन गा से भगवान से क्या बन गाते हैं भूलिये ऐसे तो भगवान होता है अगर क्या कुल होता है भगवान होता है तो भगवान से क्या बन गाते हैं बूत बन गाते हैं इसका मतलब जिन शोटी के ब्रामों से बात करते हैं उनमें तो कोई ऐसे भी हैं जो रात्री के बारह बजहे जब पहचान देते हैं कि ज्यान चूरी हो जाए हो चुछ और जाग जाते हैं और जगाते हैं तो उससे स्टेश करता जिए कही कालम? आयेक यादगार उनका, उनका बनता है और जब सो जाते हैं तो बूट बन जाते हैं जब भूत बने आते हैं, तो भूतों का करता भी है दुखी होना और दुखी करना. उस समय वो बाप से बिछोड़े हुए होगे, यह संबंद जोटा हुआ होगा. जिनका बाप के संबंद जोटा हुआ होता है, बोतो दूसरों को तुखी ही देते हैं. हाइस ब्हामन के सूपर बन जाते हैं, इसलिए सदय दिये हिस्मती में रखो, कि मैं हो दिये, और हाइस हो. जब यह प्रत्च रूप में अथा संकल्प और स्वरूप में हिस्मती में रहेगा, तब ही प्रत्च्छतावं को मनाई सके हैं. इसको प्रत्च्छतावं का जीकर किसने किया? अब यह प्रत्च्छतावं का जीकर किसने किया? कैसे बापको? तूच से उँच बापको. उँच से उँच और नीच से नीच कहां होते हैं? मूल बतन में? या तुच्छम बतन में या साकार बतन में? साकार बतन की ही बात है. सुप्रीम सोल जोती बिंदू न कभी उँच बनता है और न कभी नीच बनता है. वो जिसमें प्रगेश करता है वो उँच के उँच भी बनता है और नीच नीच भी बनता है. तो उच्चे उच्च बाप को प्रिटच करने के लिए जब तक रहने हैं और स्वरूत उन्हें भोलिये और हाइस्ट नहीं बने तो बाप को प्रिटच करेंगे तो नसला तो आंसे की सफलता मिल सकती है लेकिन बाप की प्रिटच्चता की कमपूर प्रिटच्च करना ही बाप का नाम प्रिटच्च करना है तो चे काम से तो चे बाप का नाम होगा अपनी रूहानी मूर्च से रूहानी बाप की प्रिटच्चिता करनी है ज्यानी के धोल बजाने से नहीं प्रिटच्च्चता होगी बड़ बड़ मेले कांसेंस करने से बाप की प्रिटच्च्चता नहीं होगी का यसे प्रिटच्च्चता होगी क्या है अपनी रूहानी मूर्च प्रिटच्च करने से ही बाप की प्रिटच्च्चता होगी जैसे धरम प्रिटच्चता कैसे हुई ? उन धर्म प्रिटच्चता की मूर्च पैसी है ? यह कित्रों में आज भी भी दुखाई जाती है मेरा आपनी सेग मेज भी भी जाती है मात्मा बुद्ध का तेहरा देखो प्रायसिका देखो, गुरु नानका देखो, देखने से ही लगता है कि जैसे आत्मा यहां इस सातार सर्थी पर नहीं, तो आपकी भी रूहानी मूर्थ, रूहानी बाप को प्रिटच करेगी. जो हर आत्मा हर ब्रह्मन में ब्रह्मा बाप को देखें. रचना आपने रचेटा को दिखाएं? पहले तो जो पहली पहली रचना हुगी बाप की, वो अपने बाप को प्रिटच करेगी. तो पहले रचना कौन हुए? पहली रचना हुए? वो ही चार धर्मों के जो चार बीज है, वो ही पहली रचना है. जब प्रिटी का आगी दिखाया है, तो पहले चार धी प्रिटच का होती है. पैदाइक. पर नम्मर वास. तो हर एक के मुख्र से एक ही बास, एक ही बोलने निकले, कि सेम भगवान ने इनहें इतना तकदीरवान बनाया है? माना उन्हें चार मुख्य धर्मों के जो चार बीज हैं, उन्हों को तकदीरवान बनाने वाना कौन? कोयम, कोयम बाप, दूसरा कोई नहीं. क्योंकि वो डिरेक्ट बाप की संताना है. पहली-पहली, हर एक की तकदीर, बाप दादा की तश्वीर पर सिद्धि करें. हर एक अपने को ऐसा दिव्वे, चक्छु दर्पण बनाओ, जो हर दर्पण द्वारा अनेकों को बाप दादा का सक्षा करू. जिसमें अपना थी चहरा बिखाई कड़े, और दूसरे भी उस दर्पण में अपना चहरा भिश सकें, अपने पाइट को पहचान सकें उस ज्यान दर्पण में. कि हम किन्त धर्म के हैं, किसे देश विशेश में पाइट बजाने वाले हैं, और कौन सा समय विशेश है गया हम उसको विशेश विशेश पाइट बजाना है. वो सब ज्या अंदर्पण में दिखाई देख. साथाकं बाब समान की दिखती ही बाब कर साथा करकर आय सक्की ही. प्रच्टा क्षेक पावर समनगाना? अर्छाक त्एम को बाब समन बननाना'? किसके समन बननाना? स्एम को बाब समन बननाना? बाक्समान बनाने का क्या मतलब हुआ। निराकारी स्टेज की बात है। बाक्समान बनाने का मतलब यह नहीं कि शरीर छोड़ जाए। और आखों से ओधन हो जाए। नहीं। शरीर में रहते रहते निराकारी स्टेज बने। जािकि बाग की stage हो, वैसे बत्तों की stage हो, दर्म Tensor harvest की जय की stage है, तो दर्म Tensor од की साफ्च्ट की stage है, संपन्य stage दिकाई गही है, न altogether. तो ऐसे ही बत्तों की भी stage कैसी हो? संपन्य stage. चर्थी और उतर्थी पेजवाली नहीं। यह इसी साधन तो निमित्य मार्त्र साधन है। सदाकाल का साधन तो क्लें सिध्धी स्वरूप बननेगा है। सिध्धी स्वरूप यह सतह सिद्ध करेगा। कि ऐसा उंचा बनानेवाला उंच ते उंच भगवान है। तो साधनों के साथ सिध्धी स्वरूप बियत्नाव। संसल्प, वानि और स्वरूप, तीनों ही होलियस्ट और हाइयस्ट। ऐसी स्वरूप से ही बाप को प्रिटच कर सकेंगे। बाप्तादा बच्चों का उमंग उत्षा, पेश्च संकल्प, महनत और लगन एक हर्षित भी होते हैं। लेकिन आगे के लिए सायोग देने के लिए प्लैन बताए रही है। सबका एक ही संकल्प है। एक संकल्प में महान सकती है। एक रख्टिस्थिती में स्थितो हो, इस एक संकल्प को चौन्प में लाओ। कल्प कल्प के विजय की तकदीर और उस तकदीर की तस्वीर का तो अब धी गायन है। पहले पेज का मनुद। सबका एक संकल्प में महान सकती है। एक रख्टिस्थिती में स्थितो हो, इस एक संकल्प को चौन्प में लाओ। कल्प कल्प के विजय की तकदीर इस तस्वीर का तो अब धी गायन है। अथवा वो तस्वीर अब धी ताइम है। कौनकी तस्वीर? जो कल्प कल्प के विजय की तस्वीर दिखाई जाती है। कोई तस्वीर है की? भग्तिनार के चित्रोनायती कोई तस्वीर दिखाई जाती है। अहें? नहीं? अरे राजगद्जी की कोई तक्वीर दिखाई जाती है? नहीं? राजगद्जी जाती है? आहां. किएते हैं, जब विजय जटहरा पूरा हुआ, तो दीपावली पर उनको राजगद्जी मिली, और राजगद्जी में किस्ता चितर दिखाया गया? शिप्राम सिता गया. एक भाई का इस चितर दिखाया है क्या? चारो भाईयों का चितर दिखाया. तो यो तकदीर की प्रसदीर बन गई. जन्होंने कर्मिंद्रियों को कंट्रोल करने का प्रेक्टिस किया, पकदा, वो छत्रधारी बन गए. और जन्होंने प्रेक्टिस नहीं गी, और एक संकल्प में नहीं रहे, संकल्प में धेद पैदा कर दिया, वाचा में धेद पैदा कर दिया, तो उनको चवर दोलाना पड़ा। दाकदासी के रूप में बाईयों को क्यों दुखाया गया। ये ऐसा चितर क्यों बना। जो कोई सिंगासन पर बैठा है एक बाई और दूसरे बाई चवर दोलाई रही है। ये यादगार का लगी है। जरूर संगमी की यादगार है। तो कल्प कल्प के नंबरवार विजय की तक्दीर की तक्दीर बनी हुए। ये तक्दीरें इस्टना कहां बंदा ही है। जहमनों की संगमी की दुन्या में वे तक्दीरें तैयार गो रही। अच्छा, ऐसे अपने तक्दीब वारा बात दादा की तत्वीर दिखाने वाले, तदा समल की समान अल्पकाल की आतर्षन से परे रहने वाले, बात समान भो लिए और हाईयbay, समान में उस्थित रहने वाले, हर आत्मा में बात की एस्थिये को, प्रूद को और समद्ध को पिचक्ट करने वाले, ऐसे सरफ से ऊच्छे उच्छे गामणों को। उसी के उसी बाप ददादा का यादिकर्ण और नमास। ऐसे ऐसे बते को बाकी को बाकी को नमन नहीं करते। यादिकर्ण नहीं करते। दूसरा पेड़ दादी हो चुट। को बाकी करते हैं। प्रिक्ष्षसावर्ण मनने के लिए आप दादा को आख वा रहा है। और काण पौा रहा है। भिसें सुरूप में प्रिक्ष करने कर प्रेयतम किया। कौन से बते हैं। ये भी सेवा का साधना आवस्टेत है, लेकिन ये अखवार वक्तार उट देखा, बढ़ा, वक्तुना, परिस्मसी पना जाती है, समा आपको तो नहीं कहने में, क्योंकि सनय पर यहीं समर्थी जो अब समा गई, वो स्वरूप में आएगी, क्या स्वरूप में आएगी, उनको याद आएगा, इस चेक्षर में कोई कार्ड बाचा गेरगा, वो कार्ड बाच की प्रशक्षिता का ही कार्ड था, और वो स्वरूप में आएगा, इसलिए, समास नहीं कहेंगे, कार्ड की सेवा से, आपवारों की सेवा से जो इसमती काइन हुई, उसे समास महीं कहेंगे, लेकिन समा गई कहेंगे, इससे भी धरनी में थोड़ा बहुत इसमें का परिचय का बीज पड़ गया, लेकिन इस बीज से प्रतक्षता का फल कैसे निकले, पानी तो डाला, किसलिए डाला, फल के लिए, वो फल कैसे निकलेगा, अर्षाब संकल्प टैक्टिकल सुरूप में कहते आएगा, उसके लिए सगावर काड़ तो नहीं छपाते रहेंगे, आजकल मेजार्टी आत्मों की इच्छा क्या है, सुखसांती के प्राप्टी की इच्छा तो है, लेकिन विठेश जो भवत आत्माई हैं, उन्हों की इच्छा क्या है? मेजार्टी बख्टों की इच्छा सिर्फ एक कहिंद के लिए लाइफ देख लेगी है, जैसे प्रचसिता होगी, रुवानी चहरे से, आँखों से, जो लाइफ निकलेगी, उस लाइफ से ही बात के बचके बात को नम्मरवार्ट प्रच करने वाले ताबित होगी, तो ये इच्छा ऐसे पूर्ण होगी, ये इच्छा पूर्ण करने का ताधन्य ब्राह्मनों के नैन है, इन नैन ज्वारा बात के जोती चुरूप का ताच्छा कार गोजए, बाप तो जोती है ना, तो कैसे दुखाई देगा प्रचार को, जरूर्ण नम्मरवार बात के बच्चे ही अपने नैनों से बाप को उस जोती को प्रचक करेंगे, तो यादगार में दिखाया है, कि अर्जिन ने क्या कहा, बस बाप, अब सहन, सहन नहीं होता है, इसलिए मुरली में बोल दिया पहले से, कि अंतने बापताबा जों से दुख देगे, जो तुम खड़े भी न रह सेगे, तो इन नैनों दोरा बाप के जोती सुरूप का सक्षप्रार होता है, ये नैन, नैन नहीं दिखाय देंगे, लेकिन लाइच का गोला दिखाय देंगे, जैके आकास में चमक्ते हुए सितारे समान दिखाय देंगे, लेकिन वह तब देखेंगे, जब स्विम लाइच सुरूप में स्थित हो, करम में भी लाइच, अर्फा ठल का पन, और स्वरूप भी लाइच, और स्टेज भी लाइच हो, जब ऐसा पुर्शार्थ का इस्मती स्वरूप विजे सात्मों का रहेगा, सब का नहीं रहेगा, उसका विजे सात्मों का, तो विजे सात्मों को देख, सब पुर्शार्थियों का यहीं पुर्शार्थ रहेगा, क्या? कि कैसे वो दूर हमारे नैनों में समाज है। बार-बार कर्म करते हुए चेक करो, कि करम में भी लाइज अर्था थरीपातन है। क्या? जो भी कर्में इंद्रिय से जो भी कर्म करते हुए तेज सिंद्रियों से करते हुए। इंद्रिया तो है ना? तो जो भी कर्म करते हुए एक कर्म का नाम नहीं बताया। लेकिन उस कर्म में हलतापन है। खकान तो नहीं होगी। आसक्ती तो महसूस नहीं होती, हमारी संद तो महसूस नहीं होता है, तो बार बार कर्म करते हुए क्या करो? कि करम में लाइठ अर्था ठागे का पन है, बोज तो नहीं है, करम का बोज अपनी तरफ ठीचेगा, याद में नहीं ठीचने देगा, अगर कर्म में बोज ही नहीं, तो अपनी तरफ ठीचावन ही चानेगी, लेकिन कर्म योग में परिवर्पिस हो जाएगा, क्या, करम का भोग, तो प्रिचक्षतावर्थ मनाने का स्वरूप और गाइब, यही तब की बुद्धीन है ना? तो इस्पूल साधनों से प्रिक्षता होगी? बड़े बड़े लेले करनो, बड़े बड़े कांसेंस करनो, बड़े बड़े मीजियम खोल दो? इनसे प्रिक्षता होगी या 10 के पुर्षाट से प्रिक्षता होगी? फिर किया क्या अब तक? 76 से लेकर अब तक इस्थूल साधनों के जोर जुवार में लगे रहे हैं। इसलिए बड़े बड़े भर्मा अभेवारियों को निमंत्रन देकर बुलाना पड़ता है। आखवार वाले स्वें खुचे हुए चल ले आएं। तैलिजियन वाले खुद ही आकर के साथ साथ सार लें। और आखवारों के पेज भर जाएं ज्यानी सुबासों से। मुख्यन संसार में सेवा का कारी करे। हमें उन्ते कहना न पड़े, पैसा न देना पड़े। तो ये भी होगा। लेकिन कब होगा। जब। जब हमारे नैनों में वुक्तिकारा समा जाएगा। जैसे सातार में देखा कि जितना ही अती करम में आना। शुर बाबा का सातार सुरूप कौन का हुआ। एक है सातारी पार्ट और एक है शरीर में रहते हुए भी अव्यक्त पार्ट। व्यक्त नहीं है। माना कोई इन आखोंते देखना चाहे उस पार्ट को तो नहीं देख सकता। एक सातार इन शरीर में होते हुए भी इस देहे और देहे की दुनिया और देहे के भंदों पे पर एस सेज़ी में नहने वाला पार्ट। वो इन आखोंते नहीं दिखाई देशकता। तो यहां साकार की बाप कही है, मानव। बादा लेखराज ब्रह्मा की सन से जो पाष बजाया माता की रूप में, माता होती है साकार, और बाप होता है वीज। वीज कमाने बाप, मिला कार। तो जैसे साकार में देखा कि जितना ही अथी करम में आना, विसार में जाना, रमनिक्ता में आना, संबंध और संपर्थ में आना, उतना ही अभी अभी संबंध संपर्थ में और अभी अभी न्यारा. जैसे संबंध करने आना सही, जैसे न्यारा होना सही. तो अब ऐसी प्रैक्टिस बच्चों की भी चाहिए. अपी के समय एक स्रेकंड में अपी का अंतो बुझाए। कर्मिंद्रियों से कर्म करने की बात कर रहे हैं। अभी अभी अती और अभी अभी अनुद। यह है लास्ट वक्त का लास्ट सेज का पुर्शाथ। आता प्लेंग बनाओ। यह रेहस्टाल करो। प्रिल करो। ग्रिल में क्या करते हैं। वो इस फूल ड्रिल करते हैं। उसमें क्या करते हैं। ो वईन को साथे हैं। कुछ थे सब्णुद। अभी हाथ। पाम्त पूल गरें। क्या एक सब्णूर। ढूर्पा R. ब्रेभी तो जितनमारी दिनले ही है. हमारी ब्रिल है, मंभू बुत्धकी की अभी अभी सापारी, अभी अभी आपारी, ensuring ॉब अभी निरानी रह टाधी है। आता क्यों बेदें गीम। लिकें मारे जुचल केज है। या भर्ट कोई आलाव से भूख आभी कोई एक मैं और देरा बास और सीषरीटी सुख़ी जांते सापारिकी देह की समती देह के संभंधियो की समती संसार की समती संसार की बंदय दोड़ी की पिश्मती वोल सापारिकी आती और अंती की दिल, अभी अभी आती संबंद में, संबंद साकार्वे होता है कि आकार्व या निराकार्व, साकार्वे ही संबंद हो, जूटता है. संबंद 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 तो अभी-अभी अती संबंध में, जिसके संबंध में आये वो भी यह नहों करें, यह अती में है, और अभी-अभी एक दम नहारा है, वैसे लाइफ हाउस में समझाएगे, लाइफ हाउस, अर्थाथ अपना जोर की जेश, अभी-अभी कर्म छेट चता, और अभी-अभी परंधा, अच्छा, माताओं, बापदादा का माताओं से आज इसे विचेशित नहीं है, किसे विचेशित नहीं है, माताओं से, किताओं ने क्या गुनाह किया, और गुनाह किया होगा क्या, तो हिंसा का हिंसा सक्कित्र दिखाया है प्रजाथनी यंग में, उसमें एक तरफ माला दिखाई गई और दूसरी तरफ, आसुर दिखाये गई और दूसरी तरफ सामने, आसुर दिखाये गई और बाबा उगली की तरफ, उनकी की तरफ अचारा कर रहे हैं, तो जो आसुरी शक्तियां दिखाये गई है, उन्हें में कोई इस्त्री भी है, उन्हें में कोई इस्त्री, इस्त्री नहीं है, साब पुरुस, इसका मतलग क्या हुआ, कि आस्ताई, पुरुस चोला होता है, इस्त्री भी कोई एकका दुखका सुखन खापू चना होगी, नहीं को मोसली होती नहीं, इसलिए मुर्ली में बाबा बोल लेते हैं, कि सब पुरुस है दुर्योस अंदुषासन, और सन्याय माता हैं पीताय, दुपदिया, पारवतिया, तुम सब हो पारवतिया, फिरेज़ों भी बोल लेता, आत्मिक रूप में तो सब पारवतिया हैं ही, पार लगाने वाली पारवतिया, कब बने थे, जब आत्मिक रूप में तो होती है, तो बाप दाबा का माताउं चे आज से गेते सिसने हो, और आज से गेते सिसने होगा तो आज तो अंतमे भी यही साधित होगा, आज हुआ सिंग है द्रवात आज से, बहां बड़ बड़ अच्छे अच्छे भाई भी आते थे, बड़े उंसे घरा नहीं थे, और माताउं का नहीं भी आती थी, लेकिन जब इस फोट हुआ, तो भाई सब सब बढ़ दे हो, और माताउं से योगी बनी रही, जो आज में हुआ वो सब अंत में जब अड़ांस पार्टी पूर होती है, क्यारिस वर्स्त का सन्गम पूरा होता है, पक्तिजी सूचिन का पारी पूरा हुआ, तो आगे तो अंत के मुताबिक, फिर बोली द्रामा, भू बहू रिपिटीशन, क्या, कि माताउं भी सहयोगी बनी पीन, और भाई भी सहयोगी बनी पीन, पूर्चे से उचे पाच बजाने वाले भाई भी सहयोगी बनते हैं, जिनका अभी बाहनी में दिकर किया, चोटी के गहमर, वो आग में भी थे, और वो फिर अंत में भी होते हैं, जिसे ने अंत ही किया, उसे ने सब कुछ देखिया, तो एडवांस पार्टी में भी आंसे सक माताईं सहयोगी बनी रहते हैं, और भाई सब साथ धोफा दे जाते, यह भी सेवा के लिए दोखा देते हैं, ऐसी सेवा बुवा रगो, यह तो अच्छी सेवा हुई ने, अपना भागी हरा करने लेगी, जो सवर दोडाना पड़े, ठत्तर दारण करना पड़े, लक्ष्मी नरायता पेशगीर पकरना पड़े, यह अच्छी देवा हुई क्या, चलो, औरों के लिए तो अच्छी हुई, तो आग से विशेश इतनी है, किसे है, माता हुँ, ज्यादा सेहन भी कौन करती है, माता है, यह ति कि साथना में भी विशेश किसका पाट रहा, ज्याद की बात बताईए, ज्याद यह कि जब शुरू हुआ के दहद रहा भासे, तो वहाँ भी माता हुँ कभी से इस पाट रहा, इस ठापना में भी भी सपचो लगा दिया, इसका मतलब इस ठापना में भी रहा विशेश इस पाट, तो जब ज्याद यहगी की अंति माहुती होती है, समापन समारों, तो उसमें भी माताओं कभी से इस पाट रहा, आध में भी निनिसुकुन बने, और अंत में भी प्रत्यक्षिता, और विजय का नारा लगाने में, निनित कौन बनेगी, माताओं, तो आज ने भी और अंत ने भी विशेश माताओं का पाट है, बाप की पच्छिक्ष करने, चाहे देशिक नालिजी में और चाहे एड़ांज, पाटी में, बाप को फिट पच्छिक्ष करने का विशेश पाट हैं, माताओं का हुए, संखेतर की इस्थापन और विनाज की घोचन की गई थी, ठाशक में, दसवस में पुरानी दुनिया का विनाज और नई दुनिया की इस्थापना होगी, तो एक तरह सहातार और दूसरी तरह ज्यागेतार होगी, तो तंगम पर गोपिकाओं का गाय में है, गोपी बल्लव गाया हुआ है, गाया क्या हुआ है, गाया क्या हुआ है, गाया किसका है, गोपी बल्लव गोपी बल्लव नहीं है, वह के नहीं है, तुमारे बल्लव के टेंज़ें, क्यों केंगे, क्यों कुआ पॉलसर्तु का देवान जली झूचता नहीं है, लेकिन फिर भी आकली निनकिता है, उती स्थेज में जाकर तॉन गल मरें? आम निनका, जक्तियों के लिए नहीं दिखाया, जक्तियों आई ते नहीं जाय सकी, जब पहारों के गए, तो पहले पहले कौन, पहले कौन धरासा हुआ, ग्रोपधि, और पांड़ों चर्टे चले गे, लाकिनों कौन पांड़ों बचा, युद्ध में इस्थिर रहने वाला, युद्धिर, जो धर्वी युद्ध में इस्थिर रहा है, और जो दोल गए, वो रह गए, तो नंबर वारी स्टेश बताईगी है गन मरने की, लेकिन गोपी बल्ला वह कोई नंगाया हुआ है, यहां तो सवाल यह है, गोपी है, गोप माने, गुप्च और गोपी माना, गोपी माना भी गुप्च, वो इस्क्री लिंग और गो, पुलिंग, माना गुप्च सम्मंद्चों कर्मात्मा के साथ दोनों ने जोडा, पर, सञ्याउ माताओं ने भी गोपियों ने भी जोडा और और गोपने भी जोडा, लेकिन निभाने की बात हुई, कि बल्लह के रुप में निभाने का तारिय का है, सञ्याउ माताओं ने विचेश किया, वो उस भुप्त्र सम्मंध के रह्ष्य को कंसार के सामने, अज्यानियों के सामने आउत, उन्होंने नहीं होने दिये. तो ऐसे अपने कुशेष्ट पाजधारी और बाक्त के विशेष इसने ही समझ करके चलती हो, किसे का मता होता है, जिसको बाप ने अपना बना लिया, तो और क्या चाहिए? कोई भी इस कंजानकारी युग में पर्षिती आती है, तो उस पर्षिती को न देख, वर्तमान को न देख, वर्तमान में छिते भविस्ती को देखो, मानो कोई जुख देता है, बगगाली देता है, ग्लामी करता है, उसमें भी यही देखो के मेरा इसमें कल्यान समाया हुए, तूली से कांटा बनगा है, क्योंकि पूल जन्नों में कन्यान माता हैं भी तो क्या बनी है? पुरत बनी होगी ना, तो पुरत बन करके उन्होंने भी तो कुछी, कुछी हिताफ कीताफ बनाया होगा, तो इस जन्नमें हिताफ कीताफ पूरा होता है. लेकिन तूली से तांटा बन जाता क्योंकि इस जनम में इस युग में हमको मुश्किल को सहज करने वाला बात मिला हुआ है तो यह दुख अकला गाली ही सुखताता की याद के नदीक लाएगी बाहर के रुपते न देखो लेकिन कल्यान की भावना से देखो कोई भी पर्षिती पर्षिती नहीं लगे भी थी इसे अपनी अपनी उन्नती कर सकेंगे अच्छा ओम जाओ कर दो जाओ भी बात बात कर दो देखो झाओ पाम यह प्रेखो